राधे राधे, जय श्री कृष्णा। स्वागत है आप सभी का Radhe Krishna भक्ति में। आज की वीडियो में हम आपको सोमवती अमावस्या की व्रत कथा सुनाएंगे। कथा सुनने के लिए आप हाथ में फूल या अक्षत ले लें। एक साहूकार था, उसके 7 बेटे और एक बेटी थी। उन सभी का विवाह हो चुका था। उनके घर हमेशा एक ब्राह्मण भिक्षा मांगने आते थे। जब भी साहूकार की बहू ब्राह्मण को भिक्षा देती तो वह उसे आशीर्वाद देते और कहते, अपने पति के कंधे पे राज करो। लेकिन जब भी साहूकार की बेटी भिक्षा देती तो वह आशीर्वाद के साथ कहते, अपने भाई भाभी के कंधे राज करो। यह बात साहूकार की बेटी को बुरी लगती थी। एक दिन उसने अपनी माँ से कहा, माँ, जब भी भाभी भिक्षा देती है तो ब्राह्मण जी आशीर्वाद में कहते हैं अपने पति के कंधे राज करो, लेकिन जब मैं भिक्षा देती हूँ तो कहते हैं कि अपने भाई भाभी के कंधे राज करो। तब उसकी माँ ने कहा, ठीक है, कल तुम भिक्षा देने जाना, तब मैं ब्राह्मण से इसका कारण पूछूंगी। अगले दिन जब ब्राह्मण भिक्षा लेने आए तब माँ वहाँ आ गई और ब्राह्मण से पूछने लगी, आप इसे ऐसा आशीर्वाद क्यों देते हैं? तब ब्राह्मण ने कहा कि इसकी किस्मत में सुहाग नहीं है। माँ ने तब इसका कोई उपाय पूछा। तब वे ब्राह्मण बोले, यदि सोना धोबन इसकी शादी में आकर आशीर्वाद देती है तब इसका पति बच सकता है। तब माँ ने पूछा, सोना धोबन कहाँ रहती है? तब ब्राह्मण बोले, 7 समुंदर पार सोना धोबन अपने गांव में रहती है। तब माँ ने अपने बेटों से कहा, सोना धोबन के गांव बहन को लेके जाना है। 6 बेटों ने तो मना कर दिया, पर 7वां बेटा तैयार हो गया। दोनों भाई बहन सोना धोबन के गांव के लिए चल देते हैं। रास्ते में नदी के किनारे दोनों एक पेड़ के नीचे बैठ जाते हैं। उसी समय एक सांप पेड़ के ऊपर चढ़ने लगता है। अचानक बहन की नज़र उस पर पड़ती है। तब वह अपने भाई से कहती है, देखो भाई, पेड़ के ऊपर किसी पक्षी का घोंसला है और उसमें छोटे छोटे बच्चे हैं। ये सांप उन बच्चों को खा जाएगा और जब पक्षी आकर देखेंगे तो उन्हें बहुत दुख होगा। यह सुनकर भाई उस सांप को मारकर वहीं टोकरी से ढक देता है। शाम के समय जब हंस और हंसनी आते हैं और अपने घोंसले के पास खून देखकर वे डर जाते हैं। उनको लगता है कि वे दोनों भाई बहन ने उनके बच्चों को मार दिया है। तब वे दोनों उनको चोंच मारने लगते हैं। तभी बहन टोकरी उठाकर नीचे पड़ा सांप दिखाती है और कहती है, हमने तुम्हारे बच्चों को सांप से बचाया है, यह खून इस सांप का है। यह सुनकर हंस और हंसनी बहुत खुश हो जाते हैं।
और अपनी पीठ पर बैठाकर समुद्र पार सोना धोबन के गांव छोड़ आते हैं। सोना धोबन का परिवार भी बहुत बड़ा था। उसके बेटे और बहुएं सभी साथ रहते थे। साहूकार का बेटा और बेटी भी उसी गांव में घर लेकर रहने लगे। रोजाना रात में साहूकार की बेटी सोना धोबन के घर जाती और खाना पीना घर का सारा काम करके सुबह होने से पहले अपने घर आ जाती थी। एक दिन सोना धोबन ने अपनी बहुओं से पूछा, क्या बात है, आजकल सुबह सुबह तुम्हारे लड़ाई झगड़े नहीं होते? तब बहुएं बोली, सासू माँ, जब हमें सारा काम किया हुआ मिल जाता है तो हम क्यों झगड़े। तब सोना धोबन ने पूछा, अच्छा कौन करता है सारा काम? तब बहुएं बोली, आप नहीं करती, हमें तो लगा हमारे उठने से पहले ही आप ही घर का सारा काम कर देती हैं। तब सोना धोबन ने यह पता लगाने का निश्चय किया और रात भर जागती रही। जब साहूकार की बेटी आई तब सोना धोबन ने उसका हाथ पकड़ लिया और पूछने लगी, तुम कौन हो और क्यों मेरे घर का सारा काम करती हो? तब साहूकार की बेटी ने ब्राह्मण वाली सारी बात सोना धोबन को बता दी और कहा, यदि आप अपनी सोमवती अमावस्या का फल मुझे दे दे तो मेरा सुहाग अमर हो जाएगा। तब सोना धोबन ने कहा, जब तुम्हारी शादी तय हो जाए तब मुझे न्योता भेज देना, मैं तुम्हारी शादी पे जरूर आऊँगी। इसके बाद दोनों भाई बहन अपने घर वापस आ जाते हैं और बहन के लिए लड़का ढूंढकर शादी तय कर देते हैं। सोना धोबन को भी न्योता भेजा जाता है। शादी के दिन फेरों के बाद एक सांप आता है और दूल्हे को डस लेता है, जिससे दूल्हा मर जाता है। तब सोना धोबन अपने पुण्य का संकल्प लेकर दूल्हे के मुंह में पानी डालती है और दूल्हा वापस जीवित हो जाता है। तभी से सोना धोबन के साथ साथ साहूकार की बेटी और बहुओं ने भी सोमवती अमावस्या की पूजा और व्रत किया। हे सोमवती अमावस्या, जैसा साहूकार की बेटी का सुहाग दिया वैसे ही सबको देना। अब आपने जो हाथ में फूल या अक्षत लिया है उसे आपने जहाँ पूजा किया है वहाँ पे अर्पित कर दे। राधे राधे, जय श्री कृष्णा।